Hi everyone, kitchen magic by Sushma में आपका स्वागत है। तो देखिए कितना लाजवाब कटहल के सब्ज़ी बनके तैयार है। आपने पहले भी बनाए होंगे, लेकिन एक बार मेरे तरीके से बना के देखिए, यकीनन आपको ये तरीका बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए कितना लाजवाब बन के तैयार है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आप लोग अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए प्रोसेस शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है कटहल, उबाल के लिया है और दो आलू उबाल के लिया है और चार प्याज काट के लिया है, टमाटर, मिर्ची, अदरक, ये सब चॉप करके ले लिया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई में तेल डाल देंगे, उसमें पाँच फोड़न डालेंगे, हींग डालेंगे, आप जीरा भी डाल सकते हैं, मिर्ची, तेज़पत्ता डालेंगे और उसको अच्छे से भून के फिर हम प्याज डाल देंगे और प्याज को बहुत ही ज़्यादा लाल होने तक हम भूनेंगे, क्योंकि मसाला जितना अच्छा फ्राई होता है ना, सब्जी का टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो देखिए अब हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो टमाटर में ही मैंने अदरक डाला, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर। अब थोड़ा पानी ऐड करके मसाला को हम थोड़ी देर के लिए भिगो के रख देंगे और तब तक प्याज हम देख लेते हैं हो गया है कि नहीं। प्याज को हमें एकदम लाल तक भूनना है। तो प्याज आधा फ्राई हुआ है, तो अभी हम उसमें प्याज लहसुन का पेस्ट और मिर्ची डाल के और इसे लाल होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए प्याज अच्छे से भून चुका है। अब इसमें मसाले डाल देंगे और मसाला भी अच्छे से अब हमें फ्राई करना है। लो कम करके मुझे पाँच से सात मिनट तक मसाला को ढक के फ्राई करना है। तो मसाला को जितने अच्छे से फ्राई करेंगे आप उतना अच्छा सब्जी का टेस्ट आता है। तो देखिए तब तक मैं अपना चावल बना लेती हूँ। बीच बीच में मसाले को भी चलाते रहना है। लौ कम करके आप पकाएंगे तो थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन टेस्टी बनती है भाजी। तो अब डाला है एक चम्मच मटन मसाला पाउडर और एक चम्मच कसूरी मेथी, थोड़ा मसल के हम डाल देंगे। फिर इस, इसको भी अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे कटहल। कटहल छोटा वाला कटहल रहता है तो आप उसका कोफ्ता बना सकते हैं, अच्छा बनता है। लेकिन अगर ऐसा कटहल है तो इसका सब्जी ही बनाएं, क्योंकि इसका कोफ्ता बनाने में ना थोड़ा ये हो जाता है, बीज बीज ज़्यादा निकल जाता है तो अच्छा नहीं होता है। तो आप ऐसा कटहल है तो इसी अंदाज में सब्जी बनाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो हम इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे और फिर आलू डाल के पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो देखिए अच्छे से इसको चला के आठ से दस मिनट हम लौ कम करके पकाएंगे, क्योंकि ये तो उबाला हुआ है तो फिर ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब गैस बंद करके हरी धनिया डाल देंगे। Bye bye.